ढन टन टन। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल bhaiyaji vlog में। तो दोस्तों मैंने ले लिया है ये, ए, भाई आजा भाई, कंघा कौन रखता है यार यहाँ, एक मिनट। <laughs> तो मैंने ले लिया है ये, तो ये है soldering iron. वैसे मेरा काम मैकेनिक का नहीं है और लाइट का भी नहीं, फिर भी मैंने ये soldering iron लिया है। क्यों? तो इसके पीछे की बहुत लंबी कहानी है, चलिए बड़े आराम से आपको सुनाता हूँ। तो दोस्तों मैंने ले ली है soldering iron, तो क्यों ली है, तो चलिए इसकी पूरी कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। तो दोस्तों मैं लाइट के ऐसे काम नहीं करता, तार जोड़ना वगैरह ऐसे काम मैंने कभी किए ही नहीं हैं, लेकिन मैंने soldering iron ले ली है। क्यों ली है, तो चलिए इसकी एक कहानी है। तो आज से कुछ समय पहले, मतलब कुछ दिन पहले, आ, क्या हुआ कि किचन में जो एलईडी बल्ब था वो नहीं समझे साठ हो गया। तो उसके बाद मैंने उसे एक तरफ रखा, मुझे लगा कि ये 2017 का बल्ब है, आज से कुछ 3-4 साल पुराना, तो अब तो इसकी कोई गारंटी वारंटी कुछ भी नहीं है, तो फिर इसका क्या किया जाए, इसको तो फेंकना ही है। और तभी मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, क्यों क्यों ना आ, मैंने काफ़ी टाइम पहले यूट्यूब पर वीडियो देखी थी कि एलईडी बल्ब रिपेयर होते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना एलईडी बल्ब को रिपेयर किया जाए। दो सौ ढाई सौ का तो बल्ब होता ही है नॉर्मली, जो घरों में होता है, अच्छा आठ नौ वाल्ट सात वाल्ट का। तो मुझे लगा कि पैसे बच जाएंगे, तो एक तरफ उसको मैंने रख दिया, मैं कि कभी रिपेयर कर लेंगे, काम आ जाएगा। तो इस तरह से मैंने उसको एक तरफ रख दिया। उसके बाद क्या हुआ, दूसरा बल्ब मैंने आ, दूसरी जगह से निकाल कर लगा दिया, वो भी पुराना था, लेकिन वो भी फ्यूज हो गया, ख़त्म हो गया। और एलईडी बल्ब था, तो मैंने सोचा यार अब तो दो दो बल्ब, और अब क्या किया जाए, तो दो ही एक तरफ रख दिए। मगर मेरे मन में आया कि यार कम से कम 400 तो बच ही जाएंगे अगर इनको रिपेयर कर लिया जाए। तो फिर मैंने एक वीडियो देखी यूट्यूब पर कि एलईडी बल्ब एलईडी बल्ब रिपेयर करने की, तो मैंने सोचा soldering iron ले लेनी चाहिए, तो उससे शायद एलईडी बल्ब रिपेयर मैं कर लूँगा, और थोड़ी बहुत ऐसी कंजूसी मैं कर लेता हूँ। तो मेरे दिमाग में आइडिया है, तो मैंने वो soldering iron ले लिया। और उसका वायर भी लिया, जो कि दस रुपये में मुझे पड़ा और दोनों अस्सी रुपये में मुझे मिले। दस रुपये का वायर और सत्तर रुपये की soldering iron. काफ़ी अच्छी लगी मुझे। मैं क्या अब तो काम हो ही जाएगा। और घर लेकर आया और बाज़ार से आया तो शाम हो गई थी, तो मैंने बल्ब एलईडी निकाला और उसको खोला। आ, थोड़ी बहुत मेहनत की, ढक्कन खुल गया। उसके बाद मैंने देखा एक बल्ब, जो एलईडी बल्ब के अंदर छोटी-छोटी एलईडी होती है, उसमें एक बल्ब में कुछ काला सा डॉट था, तो मुझे लगा ये जल गया है। तो उसको मैंने पेचकस से निकाला। पेचकस से निकालने के बाद उसको आ, soldering iron से उस पर थोड़ा सा पेस्ट लगा दिया एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम वायर से, तो वो नहीं चला। दूसरा मैंने देखा, तो इस तरह से मैंने चार एलईडी बल्ब उसमें से निकाल दिए और चारों पर soldering iron से थोड़ा जो उसमें एल्यूमिनियम का वायर होता है वो पिघला कर लगा दिया। तो उसके बाद मैंने उसको लगा कर देखा तो चल गया। तो दोनों की फ़ोटो मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है पहले की फ़ोटो जब एलईडी बल्ब ख़राब था, और अब बाद वाली फ़ोटो देखिए, ये वाली है बाद वाली फ़ोटो जब एलईडी बल्ब पूरी तरह से चल चुका है और कैमरे में सही से नज़र भी नहीं आ रहा है। और जब ख़राब था तो पूरे एक एक उसमें एलईडी बल्ब नज़र आ रहे थे, और क्या है कि उसमें कुछ बल्ब जो है ना बंद हो गए थे और बिल्कुल उजास ऐसा आ रहा था कि मतलब कोई काम का नहीं, और पूरा वो चल गया। और फिर उसके बाद था दूसरा बल्ब, तो काफ़ी मुझे उत्साह आ गया कि यार एक एलईडी बल्ब ठीक किया तो दूसरा भी ठीक करते हैं। तो फिर मैंने क्या किया कि दूसरे दिन, क्योंकि उस दिन तो रात हो चुकी थी, तो दूसरे दिन मैंने क्या किया, एलईडी बल्ब को खोला और वो खुला ही नहीं। तो फिर मैंने वीडियो देखी और फिर उसको यूँ ढक्कन को खोला और उसे देखा, तो उसमें कुछ गोल टाइप में एलईडीज़ थी, तो कुछ दस बारह एलईडी थी, तो उसमें एक ही में मुझे ब्लैक डॉट दिखा, तो मुझे लगा कि यही ख़राब है। तो उसको मैंने थोड़ा सा घिसा, बल्ब हट गया। उसके बाद soldering iron से थोड़ा सा उसको एल्यूमिनियम के तार को पिघला कर उस पर मैंने लगा दिया और वो बल्ब चल गया। क्या बात है। तो वो बल्ब अभी पास में ही है, तो चलिए वो बल्ब तो मैं आपको दिखाई देता हूँ। ला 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 ला। तो दोस्तों ये है, तो चलिए बैक कैमरे से आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है वो एलईडी बल्ब, और आपको लग रहा होगा कि ये लपझप कर रहा है कुछ एकदम ऐसा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये कैमरे में कुछ ऐसे ही नज़र आते हैं। अगर आप टीवी का भी फ़ोटो लें तो बिल्कुल ही क्लियर बल्ब चल रहा है। इसके अंदर एक ही छोटी सी एलईडी ख़राब थी और वो भी अब ठीक हो चुकी है। और ये कुछ पट्टे से आ रहे हैं, तो मतलब ये तो नॉर्मली आप किसी भी लाइट का फ़ोटो लेंगे या टीवी वगैरह का तो इस तरह के आते हैं। बाकी ये बल्ब बिल्कुल क्लियर अभी चल रहा है और कब तक चलेगा ये तो मुझे पता नहीं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से मैंने दो एलईडी बल्ब को रिपेयर कर लिया और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और चलिए मैं आपको फिर से एक बार soldering iron दिखा देता हूँ अपनी। तो दोस्तों यहाँ है कुछ ये soldering iron और ये यहाँ से खुलती है। वैसे ये कुछ यहाँ से जल गई है, आ, गरम काफ़ी होती है ना तो ये जल जाती है। ए, और इसके अंदर यहाँ लाइट भी जलती है। चलिए मैं आपको दिखाऊं क्या, दिखाई देते हैं यार। तो सबसे पहले मैं इसको प्लग में लगा लूँगा और इसको ऑन कर लिया। तो ये देखिए यहाँ पर इसमें लाइट जल रही है। अबे यार चलिए बैक कैमरे से दिखाते हैं। हल्की सी लाइट दिख रही है। नहीं यार ये एलईडी इसकी फ्लैश लाइट किसने जला दी? देखिए अब आपको हल्की सी रेड कलर की लाइट दिख रही होगी, दिख रही है ना। और ये अब धीरे धीरे गर्म हो रहा है, प्लग पर लगा ऑन है, तो हमें कुछ करना नहीं है तो बंद कर लेते हैं। इसको खोलेंगे, थोड़ा सा कम वक्त फिट है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो और मैंने ले ली है soldering iron और क्यों ली आपको बता दिए, तो पूछने की ज़रूरत नहीं है। <laughs> तो मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले व्लॉग में, और कुछ मैं लूँगा या कुछ भी करूँगा तो आपको ज़रूर बताऊँगा। मुझे लगता है अगर कुछ बताने लायक है तो मैं ज़रूर बताऊँगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी और वीडियोस देखने के लिए।